हेलो साथियों, नमस्कार। मैं हूं गौतम कुमार और आप देख रहे हैं Pratibha Foundation में आप सभी का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करते हैं। साथियों, आज की इस नई वीडियो में साथियों आप जब देख पा रहे हैं कि यहाँ बेल्ट्रॉन का आपका लोगो लगा हुआ है तो आप समझ गए होंगे कि आज हम जो बात करने वाले हैं कि बेल्ट्रॉन के रिगार्डिंग ही बात करेंगे। तो इसमें हम लोग समझेंगे दोस्तों कि जो बेल्ट्रॉन के डाटा एंट्री ऑपरेटर का जो वैकेंसी आया है, जिसका आपको 15 फरवरी से फॉर्म फिलअप करने का डेट था और 20 मार्च को समाप्त हो गया है। उम्मीद है कि आप सभी लोगों ने फॉर्म को फिलअप कर लिया है और सिलेबस को अच्छे ढंग से पढ़ लिया है और उसके तैयारी भी शुरू कर दिए होंगे, ठीक है। और इस तैयारी के सिलसिले के लिए ही हम बात कर रहे हैं आपसे। तो पहले सिलेबस को अच्छी तरह से समझ लेंगे और समझने के बाद हम कुछ बातें करेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले सिलेबस क्या है, इसका पैटर्न क्या है, कैसे क्या एग्जाम होगा, सारी बिंदुओं पे हम जो है नज़र डालेंगे। तो देखिए यहाँ पर जैसे बेल्ट्रॉन जो है डाटा एंट्री ऑपरेटर का, बेल्ट्रॉन जो है डीओ यानी डाटा एंट्री ऑपरेटर का एग्ज़ाम जो है फॉर्म फिलअप हुआ है, ठीक है। तो इसमें हम लोग को सबसे पहले क्या करना चाहिए कि इसके जो जो बेसिक बातें हैं उसको हम लोग को समझ लेना है कि पहला यह है कि परीक्षा जो है कंप्यूटर आधारित परीक्षा सीबीटी होगी, ठीक है। परीक्षा कैसा होगा? कंप्यूटर आधारित सीबीटी परीक्षा होगी। इसका फुल फॉर्म होता है कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट। यहाँ तक समझने में कोई दिक्कत नहीं है आप सभी को। देखिए अब हम लोग समझ गए कि कंप्यूटर पे ही आधारित एग्जाम होगा। और परीक्षा जो है कुल जो है साठ जो है बहुविकल्पीय यानी एमसीक्यू प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक है। अब परीक्षा की जो कुल अवधि होगी एक घंटे की होगी। इसका मतलब है कि कंप्यूटर पर जो है टेस्ट होगा और एक घंटे का एग्जाम होगा। एक घंटे में आपको साठ क्वेश्चन दिया जाएगा, ठीक है। और साठ क्वेश्चन जो है प्रत्येक सही उत्तर के लिए एक अंक निर्धारित है, ठीक है। और परीक्षा जो है द्विभाषीय होगी, हिंदी और अंग्रेजी में दोनों में आपके प्रश्न पत्र होंगे, ठीक है। यहाँ तक समझने में परेशानी नहीं। एक बार और हम आपको समझा देते हैं कि परीक्षा जो है आपको एक घंटे का होगा, जिसमें आपको साठ क्वेश्चन मिलेगा। सही उत्तर के लिए प्रत्येक क्वेश्चन के लिए आपको प्रत्येक प्रश्न के लिए एक अंक निर्धारित है। और परीक्षा में जो क्वेश्चन मिलेंगे वो हिंदी और अंग्रेजी दोनों में होंगे, ठीक है। इसके बाद अगला जो है टाइपिंग स्पीड होगा, ठीक है। उसके जस्ट बाद आपको टाइपिंग टेस्ट हो जाएगा। अगर हिंदी टाइपिंग की बात की जाएगा तो इसमें 25 शब्द जो है प्रति मिनट में है, यानी कि एक मिनट में आपको 25 शब्द की टाइपिंग करनी है, ठीक है।
इसके बाद आपको अंग्रेजी टाइपिंग होगा। अंग्रेजी टाइपिंग में आपको 30 वर्ड जो है प्रति मिनट के हिसाब से आपको टाइपिंग करना है। तो साथियों, यह तभी आपको हो सकता है जब आपको सबसे पहले सीबीटी एग्ज़ाम में आप पास करेंगे, ठीक है। सीबीटी एग्ज़ाम में जब पास कर जाएंगे तब आपको ये टेस्ट देने का मौका मिलेगा, जिसमें आपको एक्यूरेसी, सबसे ज़्यादा एक्यूरेसी के साथ साथ आपको शुद्धता का भी ध्यान रखना होगा, ठीक है। चलिए अब आगे हम लोग देखते हैं। यहाँ तक तो समझ लिए है कि एग्जाम मोड जो है कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट सीबीटी होगा। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन जो है 60 क्वेश्चन होगा। क्वेश्चन टाइप जो है आपका एमसीक्यू होगा, मल्टी चॉइस क्वेश्चन, ठीक है। ड्यूरेशन जो है आपका एक घंटे का टाइमिंग मिलेगा आपको। और एग्जाम लैंग्वेज जो होगा आपको प्रश्न जो हिंदी और इंग्लिश दोनों में होगा। और हिंदी टाइपिंग जो है 25 वर्ड पर मिनट होगा और इंग्लिश टाइपिंग जो है 30 वर्ड जो है प्रत्येक मिनट में होगा, ठीक है। अब आगे हम लोग देखते हैं कि अब हम लोग सिलेबस की अगर बात करते हैं, कंप्यूटर बेस्ड जो टेस्ट होगा ये सीबीटी में कहाँ से प्रश्न होंगे और कैसा प्रश्न होंगे, ठीक है। तो देखिए इसमें जो है आपका कंप्यूटर का ही क्वेश्चन होगा। किसका क्वेश्चन होगा? कंप्यूटर का ही क्वेश्चन पूछेगा। कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट में कंप्यूटर से ही सारा प्रश्न आएंगे आपको, ठीक है। और कंप्यूटर से जो प्रश्न आएंगे तो क्या आपको पूरा हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर से प्रश्न आएंगे? जी बिल्कुल नहीं, आपका जवाब इसमें नहीं है, यहाँ से ऐसा प्रश्न नहीं आएगा। तो क्या आएगा प्रश्न? तो देखिए, तो इसमें टॉपिक दिए हुए हैं आपको, जो चैप्टर दिया हुआ है 10 यूनिट में डिवाइड किया गया है, ठीक है। पहला है चैप्टर की आपको बेसिक ऑफ कंप्यूटर, ठीक है। इस चैप्टर में हम लोग कंप्यूटर के बेसिक के बारे में जानेंगे। यहाँ से कंप्यूटर का क्या-क्या बेसिक है और क्वेश्चन से संबंधित बातें इसमें पूछेंगे, ठीक है। पहले एक नज़र हम देख लेते हैं इसका, फिर से आपको करेंगे। देखिए दूसरा चैप्टर है आपका ऑपरेटिंग सिस्टम, तीसरा आपको चैप्टर है कि बेसिक ऑफ वर्ड प्रोसेसिंग, चौथा चैप्टर है कि फॉर्मेटिंग डॉक्यूमेंट्स, मेल मर्ज करना है, पांचवा आपको चैप्टर है। छठा चैप्टर है आपको बेसिक्स ऑफ स्प्रेडशीट, स्प्रेडशीट का बेसिक के बारे में हम लोग को पढ़ना है। इसके बाद फॉर्मेटिंग है, वर्कशीट्स है और फार्मूलाज है, फंक्शंस है एंड चार्ट्स, इन सभी चीज़ों का अध्ययन जो है हम लोग चैप्टर नंबर 8 में करेंगे, ठीक है। चैप्टर नंबर 9 जो है ये क्रिएटिंग प्रेजेंटेशन है, ये प्रेजेंटेशन बनाने का आपको रूल रेगुलेशन क्या होगा, कैसे क्या बनाया जाता है, वो सब चीज़ों इसमें देखा जाएगा। इसके बाद इंट्रोडक्शन टू इंटरनेट, यानी इसमें इंटरनेट से परिचय करेंगे। और 10 चैप्टर में हमारा जो 60 क्वेश्चन का जो सिलेबस है ये आपको दोस्तों कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो आखिर बताने का ये उद्देश्य क्या है, देखिए यूट्यूब पे अभी जितने भी कोर्स चल रहे हैं सभी जो है सभी चैनल के द्वारा जो है पेड कोर्स दिया जा रहा है, ठीक है। और आपको एक डेमो वीडियो के बाद आपको सभी कोर्स में इनरोल्ड होकर आपको पेड कोर्स में आप क्लास ले रहे हैं, ठीक है। लेकिन हम जो है यहाँ वैसे काम करेंगे कि आपका टोटल सिलेबस जो है हमारे चैनल पे यानी Pratibha Foundation पे आपको फ्री ऑफ कॉस्ट जो है यहीं से शुरू हो जाएगा और हर टॉपिक से हर चैप्टर बाय जो है से कि आपका सारा चीज़ यहीं से कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। इसलिए हम जो है आपको लेकर आए हैं यहाँ पर, ए, सिलेबस का चर्चा भी कर रहे हैं और यहाँ से कोर्स शुरू हो रहा है, इस बात का भी आपको जानकारी दे रहे हैं, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले हम हमारा जो पढ़ाने का तरीका क्या होगा सो हम लोग जानेंगे चीज़ों को, ठीक है। बैठ जाइए आप लोग, ठीक है। देखिए सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि जैसे कि मान लेते हैं कि एक चैप्टर स्टार्ट करते हैं बेसिक ऑफ कंप्यूटर, ठीक है। हम लोग यहाँ स्टार्ट करेंगे कि बेसिक ऑफ कंप्यूटर जैसे ही स्टार्ट करेंगे तो इसमें हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले थ्योरी सेक्शन देंगे और थ्योरी वैसा सेक्शन होगा कि जहाँ से आपको एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से प्रश्न पूछे जाते हैं या प्रश्न बन सकते हैं, वहाँ से आपको थ्योरी कराया जाएगा, फालतू कोई बातें नहीं कराया जाएगा, ठीक है। और ऐसा कराया जाएगा जो आपको एग्जाम के दृष्टिकोण से अति महत्वपूर्ण हो, ठीक है। इसके बाद इससे रिलेटेड जो है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करा दिया जाएगा, ठीक है। इसके बाद फिर जैसे हम लोग ऑपरेटिंग सिस्टम स्टार्ट करेंगे तो सेम आपको प्रोसेस यहाँ भी वही काम चलेगा। मतलब लगभग जो है आपको सभी चैप्टर का हम क्या करेंगे कि आपको थ्योरी देंगे, जहाँ से आपका सब्जेक्टिव के साथ साथ बेसिक क्लियर करेंगे और बेसिक क्लियर करने के बाद आपको जो है इसका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करा देंगे जो मस्ट वीवीआई क्वेश्चन होगा, ठीक है। और तब जाके आप एग्जाम का तैयारी जो है बखूबी आप कर सकते हैं, ठीक है। तो आप लोग जो है हाल ही में हमने आपको सिविल कोर्ट रीडर का जो है आपको पढ़ाया है कंप्यूटर, उसमें आप देखे होंगे कि आप जाके चैनल पे आप विजिट कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं कि उसमें मैंने मेरे पढ़ाया हुआ वीडियो से आपको 15 क्वेश्चन में 11 क्वेश्चन हमारे वीडियो से ही आए थे, ठीक है। और दोस्तों इसमें आपके पास बहुत समय है, चूँकि एग्ज़ाम जो है अब इलेक्शन से पहले होने वाला नहीं है, अब चूँकि आचार संहिता लागू भी हो चुकी है तो अब इलेक्शन के बाद ही आपका एग्ज़ाम होगा, ठीक है। और आपके पास समय जो है बहुत ज़्यादा समय है, एक डेढ़ महीना का समय इधर मिल रहा है, जैसे कि अप्रैल है, मई है, अप्रैल मई तो एग्ज़ाम होना से रहा, आपको जून में अगर खूब फास्ट करेगा तो जून में एग्ज़ाम हो जाएगा। तो जब जून में एग्ज़ाम होगा तो आपके पास मोटा मोटी दो महीना आपके पास है, जिसमें आप जो साठ नंबर साठ जो क्वेश्चन है कंप्यूटर का <coughs> इसका बहुत ही आराम से ऑथेंटिक तैयारी जो है आप हमारे चैनल के माध्यम से कर सकते हैं, ठीक है। और ये विश्वास करने की बात है, और विश्वास क्या मतलब क्या कहते हैं, सच को क्या ज़रूरत है साक्ष्य की, ठीक है। तो आप हमारे चैनल पे विजिट करके देख सकते हैं कि हमने सिविल कोर्ट रीडर के लिए सिर्फ पाँच से छः वीडियो बनाया है और बहुत हड़बड़ी में बस दो से तीन दिन के टाइम में बनाए थे, ठीक है। और उसमें भी पंद्रह क्वेश्चन में से ग्यारह क्वेश्चन आया है और इसका प्रूफ भी बनाकर हमने वीडियो डाला भी है, तो वहाँ से भी आप इस चीज़ को चेक कर सकते हैं, ठीक है। और इसलिए हम जो है बहुत सारे बच्चों का कमेंट था तो हम यहाँ से आपका सिलेबस शुरू कर रहे हैं और इसमें आपका राय भी हम जानना चाहते हैं क्या इस सिलेबस शुरू किया जाए और आपको वीडियो लाया जाए। अगर आप पसंद करेंगे तो वीडियो लाया जाएगा, अगर नहीं करेंगे तो फिर नहीं लाएंगे, ठीक है। तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि क्या इसका वीडियो लाया जाए और सभी सिलेबस के अकॉर्डिंग। तो इन्हीं शब्दों के साथ जो है हम अपने वाणी को विराम देते हैं और मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो आप कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद। स्टॉप कर दो, कर दिए।